तो फ्रेंड्स instagram ओपन करने के बाद profile के ऊपर professional dashboard आपको शो नहीं हो रहा है एंड थ्री लाइन पे क्लिक करके इनसाइड वाला ऑप्शन शो नहीं हो रहा है, तो ये वीडियो खास आपके लिए एंड तक देखते रहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आईडी को स्विच करके मैं problem दिखाता हूँ। यहाँ पे professional dashboard and insight वाला ऑप्शन शो नहीं हो रहा है, तो वीडियो को एंड तक आखिर तक देखते रहिए। कुछ मिनटों में ही नहीं, कुछ सेकंड में ही आप बढ़िया आसान से इनसाइड ऑप्शन को अनेबल कर सकते हो। ध्यान से वीडियो को एंड तक देखते रहिए। वैसे वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स। वीडियो देखते देखते कोई भी problem आ रही है आपको या अपने फ्रेंड को ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। चलिए तो अधिक समय व्यतीत ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स तरीका बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पे आपको profile के ऊपर आना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिखाई देगा। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्रिएटर टूल एंड कंट्रोल का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट का ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको फोर बार कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। कैटेगरी सिलेक्ट करें, जिस कैटेगरी में आप आते हो उसे सिलेक्ट करें। अब इस कैटेगरी को profile के ऊपर पिन कर सकते हो, वहाँ पे दिखा सकते हो डिस्प्ले on profile को अनेबल करके। मैं अभी इसे ऑफ कर देता हूँ, मतलब डिसेबल कर देता हूँ। अब यहाँ पे सिंपली आगे आपको डन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट करना है। वेट करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। टू कैटेगरी आ जाएगी, first creator, second business. Creator उनके लिए जिनका पब्लिक अकाउंट है या अदर जो क्रिएटर है instagram के ऊपर उनके लिए। एंड अगर किसी का बिजनेस तो बिजनेस पे टिक करके नेक्स्ट पर क्लिक करिए। तो मैं क्रिएटर पे क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपको नॉट नाउ पे क्लिक करना है। और एक बात फ्रेंड्स, ये ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट, तो स्थिति में प्राइवेसी सेटिंग में यहाँ पे नीचे बॉटम में आना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा अलग सा ऑप्शन मिल जाएगा जो है अकाउंट टाइप एंड टूल्स। तो फ्रेंड्स इस नाम से ऑप्शन है, तो सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आगे की प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हो। स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैंने स्टेप बता दी थी उसे आपको सिंपली फॉलो करना है। फॉलो करने के बाद अकाउंट को स्विच करने के बाद आप बढ़िया आसान से आपको professional dashboard वाला ऑप्शन शो होगा एंड इनसाइड वाला ऑप्शन भी शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप बड़ी आसान से इस नए सेटिंग में इनसाइड ऑप्शन को अनेबल कर सकते हो। अब यहाँ पे भी आपको कुछ problem आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना फ्रेंड्स। एंड रिटर्न कहना चाहूँगा, किसी को कोई भी problem आ रही है तो निसंकोच कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो धन्यवाद फ्रेंड्स ये वीडियो ध्यान से एंड तक देखने के लिए। Thank you.